हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ritu, आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बना रही हूँ Restaurant style paneer masala hyderabadi, वो भी बिल्कुल 30 मिनट में। पूरी रेसिपी बिल्कुल इजी स्टेप्स में, जो आपको मदद करेगी झटपट रेसिपी तैयार करने में। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे का लाइक का बटन प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल Restaurant style paneer masala hyderabadi, वो भी बिल्कुल इजी स्टेप्स में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो यहाँ मैंने गैस पे पैन चढ़ा के उसमें पानी रख दिया। अच्छा सा एक बड़ा कप हमने पानी इसमें गर्म कर लेना है। तो पानी यहाँ अच्छे से गर्म हो रहा है। ये पानी जो है हम गर्म इसलिए किया है क्योंकि जो पनीर हम फ्राई करेंगे वो इस गर्म पानी में ऐड करेंगे हम, क्योंकि उससे जो पनीर है ये सॉफ्ट रहता है। साथ में हमने पैन चढ़ा दिया है गैस पे। पैन भी तब तक गर्म होता है और जो गर्म पानी है इसे हम निकाल लेंगे एक बाउल में। तो कोई भी एक बर्तन लेना है जिसमें गर्म पानी ऐड कर लेना है और इसे ढक कर रखेंगे साइड में। और पैन भी हमारा यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें ऐड करेंगे हम घी। तो एक बड़ा चम्मच घी ऐड किया है, साथ में एक चम्मच ही हम इसमें तेल भी ऐड करेंगे। तो दोनों चीज़ें हमने अच्छे से ऐड कर ली हैं और इसे हमने गर्म होने देना है। साथ में थोड़ा सा हमने नमक डाल दिया है। नॉन स्टिक पैन अगर हो तो वो नीचे चिपकता नहीं है पनीर, अगर नॉन स्टिक पैन नहीं हो तो पनीर नीचे चिपकता है। इसलिए एक छोटी सी टिप्स है कि आप थोड़ा सा नमक ऐड करें जिससे पनीर नीचे बिल्कुल नहीं चिपकेगा और अच्छे से ये golden brown हो जाएगा। तो पनीर को हमें दोनों साइड से अच्छे से golden brown होने तक के पका लेना है। तो एक साइड तीन से चार मिनट लगेगा, दूसरी साइड भी तीन से चार मिनट लगेगा। तो हमने मीडियम फ्लेम पे पनीर को फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो बहुत जल्दी ये डार्क ब्राउन हो जाएगा, तो हमें बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का golden brown ही फ्राई करना है। तो यहाँ ये अच्छे से फ्राई हो गया है और इसी तरीके से बचा हुआ पनीर भी हम फ्राई कर लेंगे और इसे गर्म पानी में ऐड कर लिया है। अब इसे हम तब तक ऐसे ही ढक के रखेंगे जब तक हमारी ग्रेवी रेडी नहीं होती है। तो इससे ये पनीर अच्छे से सॉफ्ट रहेगा। पैन में अच्छे थोड़ा सा तेल था, इसमें हम मसाला तैयार करेंगे। तो प्याज, हरी मिर्च और इसमें लहसुन अदरक डाल दिया है। आप इसकी क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से हमने भून लेना है golden brown होने तक। अब इसमें ऐड करेंगे हम काजू। जब प्याज अच्छी golden brown होती है उसके बाद ही काजू ऐड करना है। आप चाहे तो जो काजू है ये गर्म पानी में भिगो कर भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे हमने अच्छे से golden brown होने तक के सेक लेना है। तो ये पूरा मसाला हमने अच्छे से ही सेकने के बाद में फ्लेम ऑफ कर दी है। और ये जो मसाला है इसमें हमें तेल बिल्कुल नहीं रखना है, इसलिए पैन को हम थोड़ा सा तिरछा कर लेंगे, जिससे इसका जो जितना भी एक्स्ट्रा तेल है ये पूरा एक साइड निकल आएगा। तो जब तक तेल पूरा निकलता नहीं है इसे इसी तरीके से पकड़ के रखेंगे हम। तो यहाँ आप देख सकते हैं धीरे धीरे पूरा तेल रिसता हुआ नीचे की ओर आ गया है और हमने इसे प्लेट में निकाल लिया है। इसे ठंडा करके मिक्सी पॉट में ऐड कर लेंगे। साथ में इसमें हमें ऐड कर लेना है हरा धनिया, क्योंकि ये जो ग्रेवी है ये हल्के हरे कलर की होती है। साथ में पुदीना भी हमने ऐड कर लिया है। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पुदीना ऐड करने से। और इसे थोड़ा सा पानी डाल के हमने इसे तैयार किया है पेस्ट। तो ग्रीन पेस्ट रेडी हो गया है। साथ में इसी इसमें हम येलो पेस्ट भी रेडी कर लेंगे। तो येलो पेस्ट के लिए हमने इसमें दही ऐड किया है। आप फ्रेश या एक दो दिन का भी दही अगर है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने इसमें डाल देना है पाउडर मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, यहाँ गरम मसाला, किचन किंग मसाला, लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर लिया है। आप इसकी क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर लेना और इसे हमने मिक्स कर लेना है। तो दोनों हमारे पेस्ट रेडी है। पैन भी गर्म था, इसमें थोड़ा सा तेल और ऐड कर लेना है और इसमें ऐड करेंगे हम अभी जीरा। तो यहाँ जीरा हमने थोड़ा सा डाल दिया है। इसमें हरी इलायची, लौंग, दालचीनी, तेज पत्ता और काली मिर्च हमने ऐड कर ली है और इसे एक मिनट तक अच्छे से भुनने के बाद में इसमें हमने जो ग्रीन पेस्ट तैयार किया है उसे ऐड कर लेंगे। तो फ्लेम को हमने थोड़ा मीडियम कर दिया है और पेस्ट ऐड कर लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। पेस्ट कभी भी आप ऐड करते हैं तो फ्लेम को थोड़ा कम करना है क्योंकि ये थोड़े से छींटे उड़ते हैं। तो हमने इसमें नमक ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से पकने देंगे जब तक इसे साइड से तेल रिलीज नहीं होता है। तो हमने फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा दिया है क्योंकि गाढ़ी हो गई है ग्रेवी और यहाँ आप देख सकते हैं तेल भी अच्छे से निकल आया है। तो पेस्ट बिल्कुल अच्छे से पक गया है। साथ में हमने सेकंड वाला पेस्ट भी ऐड कर लिया है दही का, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब दही का पेस्ट आप ऐड करते हैं तो फ्लेम को कम करना है क्योंकि दही फटने के चांसेस होते हैं, इसलिए लो फ्लेम पर ही इसे आपने ऐड करना है और पकाना है। तो दो से तीन मिनट अच्छे से पकाने के बाद में ही फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा देंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे ग्रेवी का कलर भी चेंज हो रहा है। हमने मिक्सी पॉट में थोड़ा पानी घोल के उसे भी ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। साइड से जो मसाला लगा रहता है उसे भी जरूर निकाल के आप पका लेना है। तो दो मिनट और पका लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं दो मिनट पकाने के बाद में तेल ऊपर आ गया है, यानी हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे क्रीम। आप घर की भी क्रीम ऐड कर सकते हैं या अमूल फ्रेश क्रीम मिलती है उसे भी ऐड कर सकते हैं। तो ये दोनों भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ हमारी जो ग्रेवी है ये अधिक से अधिक पक गई है और अब इसमें हमने लास्ट में ऐड करना है कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को हमने इसमें क्रश करके डालना है, हाथ से अच्छे से रगड़ के डालें जिससे इसकी खुशबू और भी अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत बढ़ता है ग्रेवी का। तो इसे मिक्स कर लिया। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो यहाँ हमने जो पनीर का पानी था वही पानी यूज किया है क्योंकि गर्म पानी में पनीर का पूरी खुशबू और टेस्ट आ जाता है, इसलिए उसी पानी का यूज करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हमें पकाना है लगभग दो से तीन मिनट तक। तो हम इसे मिक्स करने के बाद में ढक देंगे और इसे पका लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ग्रेवी हमारी तैयार है। अब इसमें पनीर ऐड कर देते हैं। तो पनीर को जब आप ऐड करते हैं तब ही गर्म पानी से इसे निकाल लेना है, उसके बाद ही तुरंत ऐड करना है। तो यहाँ हमने इसे पनीर ऐड कर लिया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स करके ढाकेंगे, पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं पूरी तरीके से ग्रेवी अच्छी रेडी हो गई है।
सर्विंग प्लेट में इसे निकाल लिया है और इसे गार्निश करेंगे हम बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी धनिया से। तो बनकर रेडी हो गया है हमारा Restaurant style paneer masala Hyderabadi. तो बहुत ही फटाफट और झटपट बनकर रेडी हो गई है ये रेसिपी। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में अपने फीडबैक देना ना भूलें और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.